Hello everyone, welcome to our channel NCERT teaching zone. तो आज हम क्लास थर्ड की इंग्लिश बुक मैरीगोल्ड का syllabus देखेंगे कि इस बुक में कितनी यूनिट्स हैं और उसमें कितने चैप्टर हैं। तो देखिए क्लास जो थर्ड है आपकी बुक मैरीगोल्ड, उसमें टोटल टेन यूनिट्स हैं और हर यूनिट में एक पोयम है और उसके साथ साथ एक लेसन है। तो टोटल मिला के इसमें टेन पोयम्स और टेन लेसन है। किसमें? आपकी बुक मैरीगोल्ड में, क्लास थर्ड की इंग्लिश बुक। तो देखिए जो उसकी पहली यूनिट है उसमें पहली पोयम है good morning, good morning poem है और उसके साथ जो लेसन है उसका नाम है द मैजिक गार्डन। तो गुड मॉर्निंग पोयम में क्या है, जिस सुबह उठ के यानी सब सभी को जो गुड मॉर्निंग विश करते हैं उस पर बेस्ड ये पोयम है। और जो चैप्टर है द मैजिक गार्डन, इसमें एक ऐसे गार्डन की कहानी है जो कि मैजिकल है, जहाँ पर कि फेरीज आती हैं, परियाँ आती हैं और वहाँ जाके फूल भी क्या आपस में बातें करते हैं। तो ऐसे गार्डन की एक कहानी है। उसके बाद देखिए दूसरी यूनिट है बर्ड्स टॉक। तो इसमें देखिए दो बर्ड्स की बातें हैं, इसमें देखिए बर्ड्स कैसे बातें करती है उस पर बेस्ड ये पोएम है। और चैप्टर का नाम है, सेकंड चैप्टर जो है वो है Nina and the baby sparrow. तो उसमें ये कहानी है एक नीना नाम की लड़की की और दो छोटे छोटे बेबी स्पैरो यानी कि दो गौरैया के बच्चों की कहानी है कि जिनको छोड़ के नीना कहीं बाहर नहीं जाना चाहती क्योंकि वो क्योंकि उस स्पैरो ने जो है उसके घर पे ही घोंसला बनाया गया है। तो ऐसी एक कहानी है यूनिट सेकंड में। और यूनिट थर्ड में, यूनिट थर्ड में जो पोएम है उसका नाम है लिटिल बाय लिटिल और चैप्टर है द इनॉर्मस टर्निप, यानी कि एक बहुत बड़ा टर्निप, टर्निप यानी कि एक बहुत विशाल टर्निप की कहानी है जिसको कि वो नीचे जड़ से जिसे खोद नहीं पाते, जिसे ऊपर नहीं निकाल पाते। तो ऐसे एक बहुत बड़े टर्निप की एक कहानी है। उसके बाद देखिए यूनिट फोर, यूनिट फोर में क्या है, एक सी सॉन्ग नाम की क्या है एक पोयम है जिसमें कि एक बच्चा है जो कि सी सॉन्ग, इसके नाम से आपको पता चला होगा सी सॉन्ग। तो देखिए जैसे कि इसके नाम से पता चला है सी सॉन्ग यानी समुद्र का गाना। तो उसमें एक बच्चा है जो कि आपने देखा होगा अक्सर समुद्र के किनारे शेल होते हैं, छोटे छोटे शंख होते हैं, जब आप उसको अपने कान में लगाएंगे तो उसमें से एक साउंड आती है। तो उसी सी सॉन्ग पर ये बेस्ड ये पोयम है। और उसके बाद जो चैप्टर है वो है अ लिटिल फिश स्टोरी, यानी कि एक छोटी सी मछली की कहानी जो कि हमेशा दुखी रहती है क्योंकि वो बहुत छोटी है, लेकिन उसका उसे फ़ायदा मिलता है। उसके बाद देखिए हमारी है यूनिट फाइव जिसमें पोएम का नाम है द बैलून मैन, जो कि एक गुब्बारे बेचने वाले आदमी की पोएम है। और उसका जो चैप्टर है उसका नाम है द येलो बटरफ्लाई, यानी कि एक पीली रंग की बटरफ्लाई पर बेस एक पोएम है, एक चैप्टर है जिसे कि एक लड़का पकड़ने की बहुत कोशिश कर रहा है इस लेसन में आप देखेंगे। फिर देखिए अगली यूनिट है हमारी यूनिट सिक्स।
यूनिट सिक्स में क्या है, आपकी जो पोएम है उसका नाम है ट्रेन्स, यानी कि ट्रेन आपको पता है रेलगाड़ी के ऊपर ये पोएम है। और दूसरे चैप्टर का नाम है द स्टोरी ऑफ रोड, यानी कि सड़क की कहानी। की सड़क की कहानी क्या है कि उसमें कितने प्रकार के लोग चलते हैं और कैसे उसमें लोग किस कैसे कैसे टाइप के लोग उसमें आते हैं, तो ये सब इस लेसन में दिया हुआ है। उसके बाद देखिए आपका है अगला यूनिट सेवन। यूनिट सेवन में क्या है, जो पोएम है उसका नाम है पपी एंड आई, यानी कि पपी किसको कहते हैं, कुत्ते के छोटे बच्चे को, पिल्ले को पपी कहते हैं। पप्पी और मेरी एक ये पोएम है, इसका नाम है। और उसके बाद है लिटिल टाइगर बिग टाइगर, जो चैप्टर का नाम है लिटिल टाइगर बिग टाइगर, यानी कि इसमें जो चैप्टर है वो एक छोटे से टाइगर का बच्चा कैसे बड़ा टाइगर बनता है उस पर ये एक लेसन दिया हुआ है। उसके बाद यूनिट एट है। यूनिट एट में देखिए है what is what's in the mail box, यानी कि मेल बॉक्स को कहते हैं जो जहाँ पे बहुत सारे लेटर्स आते हैं, जो पोस्ट ऑफिस का डब्बा होता है जिसे जहाँ पे बहुत सारे लेटर्स डाले या निकाले जाते हैं तो उसे कहते हैं मेल बॉक्स। रेड कलर का होता है, देखिए उस पर बेस पोएम है। और चैप्टर है, चैप्टर का नाम है माई सिली सिस्टर, यानी कि मेरी बहुत ही शरारती सिली सी यानी बेवकूफ़ सी मेरी बहन, तो उस पर ये बेस्ड है कि वो उसकी बहन कैसी कैसी सिली हरकतें करती है, उस पर ये लेसन है। उसके बाद यूनिट नाइन है। यूनिट नाइन का डॉन टेल, डॉन टेल एक पोएम है और उसके बाद उसी में एक चैप्टर है उसी यूनिट में जिसका नाम है ही इज़ माई ब्रदर, यानी कि वो मेरा भाई है। तो ये एक मीना नाम की लड़की की कहानी है, ही इज़ माई ब्रदर, कि कैसे वो अपने छोटे से भाई को अपनी पीठ पे लेके घूमती है। और देखिए लास्ट यूनिट है, लास्ट यूनिट का नाम है, उसमें जो पोएम है वो है हाउ क्रिएचर्स मूव। तो इसके नाम से आपको पता है क्रिएचर्स मूव, तो कैसे कैसे जो अलग अलग टाइप के जो जानवर होते हैं कैसे चलते हैं, उनकी चलने का स्टाइल कैसा होता है, शेर कैसे चलता है, चींटियाँ कैसे चलती हैं, तो उस पर बेस ये पोएम है। और जो लास्ट चैप्टर है लास्ट यूनिट का, यूनिट टेन का, उसका नाम है the ship of the desert, यानी कि शिप ऑफ द डेजर्ट आपको पता है कौन होता है, कैमल। तो कैमल की एक स्टोरी है कि स्टोरी है कि वो उसको शिप ऑफ डेजर्ट क्यों कहते हैं, उसकी खूबियों को इस चैप्टर में बताया गया है। तो ऐसे ही ये जो हमारा क्लास थर्ड का सिलेबस है, ये चैप्टर, ये सिलेबस कंप्लीट हो जाती है बुक यहाँ पे मैरीगोल्ड। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगले वीडियो वीडियोज़ में हम इन्हीं चैप्टर्स पर बेस्ड, इन्हीं चैप्टर पे बेस्ड इनका एक्सप्लेनेस कर, एक्सप्लेनेशन करके वीडियो बनाएंगे, तो आप उन वीडियो को भी देखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.